Hello student, welcome back to Prabha Law Classes. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि UTTARAKHAND PCS J exam को क्वालिफाई करने के लिए हमें क्या STRATEGY अपनानी चाहिए। साथ में सिलेबस को भी डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि क्या चीज़ हमें डीपली पढ़नी है और किस तरह से हमें अपने सिलेबस को कैटेगराइज कर। देखिए, जैसे हमने आपको बताया था जब हमने नोटिफिकेशन देखा था कि जो 50 क्वेश्चन हैं वो आपके जनरल नॉलेज से आएंगे। अब ये 50 क्वेश्चन जनरल नॉलेज से रिलेटेड हैं तो क्या-क्या इसमें कवर होगा? तो देखिए, day to day happening around India and world, विश्व में और भारत में जो डे टू डे हैपनिंग हो रही हैं उनसे रिलेटेड कोई से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगर वो लीगल स्पेयर्स का हो तो और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। वहीं वर्ल्ड की अगर बात करें हम तो जो इंटरनेशनल लॉ है, ठीक है, और आपकी न्यूट्रलिटी यानी कि तटस्थता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन अगर बन रहे हैं तो आपको विश्व के करंट अफेयर्स के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए, यानी कि आपको उस पर भी फोकस करना ही होगा, क्योंकि कभी-कभी इंटरनेशनल लॉ के क्वेश्चन थोड़ा टफ पूछ लिए जाते हैं, तो आपको डे टू डे हैपनिंग से रिलेटेड, अ, इंटरनेशनल करंट अफेयर भी आपकी कमांड में होना चाहिए। वही अगर आगे हम बात करें तो recent legislation pronouncement particularly Indian constitution. देखिए, रिसेंट लेजिस्लेशन, कोई भी अगर नया लॉ आ रहा है, ठीक है, तो खास तौर से जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है अगर उसमें कोई अमेंडमेंट किया जा रहा है, ठीक है, या हुआ है, या कोई बिल पेंडिंग चल रहा है, तो उससे रिलेटेड नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। पूरे आप कम से कम, ज़्यादा भी नहीं जान रही तो वन ईयर, वन ईयर के आपको करंट अफेयर्स नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के रेडी होने चाहिए। प्लस इस वन ईयर में जितने भी आपके लॉ आए हैं, बिल पास हुए हैं, अमेंडमेंट हुए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। उसके बाद आता है आपका लॉ एंड डेवलपमेंट, जो भी और डेवलपमेंट लॉ से रिलेटेड या अदर कोई डेवलपमेंट अगर हो रहे हैं, and legal aspects, legal law से रिलेटेड कुछ भी अगर आपको आ रहा है तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, अनइम्पोर्टेंट लॉ से रिलेटेड कुछ भी नहीं है। प्लस डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो अब जो आपका टेक्नोलॉजीज हैं, ठीक है, और आपका अदर, अ, स्पेयर्स में अगर हम देखें तो जो जो गवर्नमेंट नए नए प्रोजेक्ट्स वगैरह आते हैं, तो इन सब चीज़ों पे आपकी आपको कमांड होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। और आगे अगर मैं कहूँ तो देखिए, मैं ये नहीं कहती आपसे कि आप 50 के 50 सही कीजिए, 50 के 50 नहीं सही होते हैं किसी के, लेकिन हाँ मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि आप कम से कम 50 में से कम से कम 40 तो आप मान के चलिए मान के नहीं, आप एकदम से कंफर्म कर लीजिए कि फोर्टी क्वेश्चन आपके ठीक होंगे ही होंगे, यानी कि होने ही चाहिए। ठीक है, टारगेट आपको, हमें फिफ्टी का टारगेट नहीं रखना, हमें सिर्फ फोर्टी का टारगेट रखना। आप यही अचीव करें, बेस्ट हो जाए, आप सिलेक्शन ले जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, अब आता है हमारे लॉ का। देखिए हमारे यहाँ पे सेवन सब्जेक्ट हैं लॉ के, जो कि हमसे पूछे जाएंगे एग्जाम में। अब चाहे आपका उत्तराखंड, वैसे मैं उत्तराखंड की STRATEGY बता रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, चाहे कोई सा भी एग्जाम है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ने एमपी का भी डाला होगा और डालना भी चाहिए। देखिए, आप की भी आपका सब्जेक्ट हो, आप उस सब्जेक्ट को तीन कैटेगरी में डिवाइड कीजिए। थर्टी परसेंट आपका, फिफ्टी परसेंट और एक आपका एटी परसेंट। देखिए, कुछ सब्जेक्ट आपके ऐसे होते हैं, अगर अभी आप जो है अभी अभी एलएलबी पास आउट हैं, तो कुछ सब्जेक्ट आपके ऐसे होंगे जो आपकी कमांड में होंगे, यानी कि आपको लगता होगा कि हाँ ये सब्जेक्ट हम कर लेंगे, कॉन्फिडेंट होता है ना कि हाँ आ, कि हाँ ये हम सब्जेक्ट कर लेंगे, तो कुछ उन सब्जेक्ट को आप रखिए अपना एटी परसेंट में, उन सब्जेक्ट्स को रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट आपके वो वाले रखिएगा जो आपको लगते हैं कि हाँ ये कर भी लेंगे और नहीं भी हो पाएंगे, मतलब फिफ्टी फिफ्टी वाले, ठीक है, वो सब्जेक्ट आप रखिए फिफ्टी परसेंट वाले में, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं वो सब्जेक्ट जिनकी आपकी कुछ ही प्रोविजंस आपको याद हैं, मतलब लगते हैं नहीं ये ऐसे नहीं होंगे, थोड़ा टफ है, तो वो आप रखिए इस कैटेगरी में। अब जो आप अपना टाइम टेबल बनाएंगे, जो भी आप टाइम टेबल बनाएंगे, चाहे आप वो टू आवर्स के अकॉर्डिंग बनाएं, ठीक है, या फिर आप थ्री आवर्स के अकॉर्डिंग बनाएं, या फिर आप जो है वन आवर्स के अकॉर्डिंग बनाएं, जैसे भी आप बनाना चाहते हैं, तो आप हमेशा याद रखना जो ज़्यादा टाइम है आपको देना है अपने उस सब्जेक्ट को जो आपका थर्टी परसेंट, उसके बाद उससे कम जो टाइम आपको देना है, जस्ट मिनट, वो देना है आपको अपने उस सब्जेक्ट में जो आपका फिफ्टी फिफ्टी है। नेक्स्ट, बाकी उससे कम टाइम आपको देना है आपके उस सब्जेक्ट में जो आपका एटी परसेंट। और हाँ, अगर मैं कहूँ तो पहले आप अपने उन सब्जेक्ट को लेकर चलिए जो आपके बहुत ही ज़्यादा वीक हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपने टाइम टेबल में सिर्फ इन्हीं सब्जेक्ट को रखिए, ठीक है, इन्हें भी रखिए, लेकिन इनको थोड़ा टाइम उसी के अकॉर्डिंग कम दीजिए। तो आपका जो ये सिलेबस है, ये क्या मैं कह रही हूँ, किसी भी एग्जाम का सिलेबस है वो आपके क्या होगा कमांड में, बहुत अच्छे से आप एग्जाम के लिए तैयारी कर पाएंगे। ये मत सोचिए कि सारे सब्जेक्ट को हमें बराबर लेके चलना है, हाँ बराबर लेके चलना है, लेकिन आप ये भी देखिए कि आपका कोई सब्जेक्ट कितना प्रिपेयर है कितना प्रिपेयर नहीं है, उसके अकॉर्डिंग ही आप उसको परसेंटेज में डिवाइड कीजिए। और परसेंट जब आप निकाल लें, आपको खुद ही पता होगा कि आप कितना किसी सब्जेक्ट में कमांड रखते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही फिर आप उसकी टाइमिंग फिक्स करें। तो अभी क्योंकि नोटिफिकेशन आया ही है तो थोड़ा टाइम लगेगा एग्जाम में, तो आपके पास बहुत अच्छा चांस है और बहुत अच्छा टाइम भी है, आप इस सिलेबस को बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। तो ये था आज के लिए हमारा उत्तरा hundred percent working formula for qualifying Uttarakhand PCS J. Now thanks for watching. Please like, share and subscribe. Take care. Bye bye.